Sabarmati Online Classes में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी के अंतर्गत दो महत्वपूर्ण टॉपिक को कवर करने वाले हैं, जिसमें फर्स्ट है अनिषेक फलन और सेकंड हमारा है असंग जनन। तो इन दोनों महत्वपूर्ण टॉपिक को हम कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारा जो अनिषेक फलन है, क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जाएगा कि भाई अनिषेक फलन से आप क्या समझते हैं, अनिषेक फलन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो जब भी इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाए ना, तो आप प्रयास करें कि इनको पॉइंट वाइज लिखें। पॉइंट वाइज लिखने से क्या होता है कि जो एग्जामिनर होता है उसको स्पष्ट समझ में आता है, और दूसरी बात कि पॉइंट वाइज आपको आसानी से लर्न हो जाएगा और स्पष्ट आप लिख पाएंगे। और पॉइंट वाइज लिखने से क्या होता है, आपका जो पूरा पेज होता है ना वो कवर हो जाता है। तो जैसे अनिषेक फलन, तो अनिषेक फलन का पहले यहाँ पर नाम में ही अर्थ समझ लेते हैं। अनिषेक का मतलब बिना निषेचन के, फलन का मतलब फल बनना, यानी बिना निषेचन के फल बनना ही अनिषेक फलन कहलाता है। तो सबसे पहले पॉइंट वाइज किस प्रकार से लिखते हैं, पहला पॉइंट बताते हैं कि यह शब्द जो अनिषेक फलन शब्द है ना, इसको नॉल नामक वैज्ञानिक ने दिया था। भाई किसने दिया था? नॉल नामक वैज्ञानिक ने। तो पहली बात तो आपको वैज्ञानिक का नाम याद कर लेना है, नॉल नामक वैज्ञानिक ने अनिषेक फलन शब्द दिया था। इसके बाद अगला पॉइंट हम लिखते हैं कि अंडाशय से, कहाँ से? अंडाशय से बिना निषेचन के, यानी निषेचन की क्रिया ना हो तो अंडाशय से बिना निषेचन के फल निर्माण की क्रिया को अनिषेक फलन कहते हैं। तो इस प्रकार से आप अनिषेक फलन को हाईलाइट कर दें ताकि एग्जामिनर को पता चले कि कहाँ पर आपने इसकी डिफिनीशन लिखी है। तो इस प्रकार से हम लोग लिख देते हैं। इसके बाद क्या करते हैं भाई, अनिषेक फलन पूछा है तो इसका एग्जाम्पल बता देते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट में यहाँ पर एग्जाम्पल लिख देते हैं, जैसे कि हमारा केला होता है, केले में अनिषेक फलन की क्रिया होती है, अंगूर हो गया, अनानास हो गया, तो इस प्रकार से ये हमारे अनिषेक फलन की क्रिया इनमें देखने को मिलती है। इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं कि जो हमने एग्जाम्पल बात किया है केला, अंगूर, अनानास, इसमें प्राकृतिक तौर पर अनिषेक फलन होता है, यानी कि बिना निषेचन के हम लोग फल उत्पन्न कर लेते हैं। तो अब यहाँ पर आता है कि क्या कुछ ऐसे दवा छिड़काव किया जा सकता है जिनका, जिनके माध्यम से अनिषेक फलन के माध्यम से हम फल को उत्पन्न कर सकते हैं। तो है कुछ पादप हार्मोन्स हैं। तो अनिषेक फलन को पादप हार्मोन्स जैसे कि ऑक्सिन हो गया हमारा और जिब्रेलिन हो गया, तो ऑक्सिन और जिब्रेलिन के छिड़काव से भी प्रेरित किया जा सकता है अनिषेक फलन को। तो इस प्रकार से अनिषेक फलन आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है असंग जनन। नेक्स्ट टॉपिक कौन सा है? असंग जनन। असंग का मतलब होता है बिना संग के, यानी बिना मिले। किसके बिना मिले? बिना युग्मक के मिले जनन की क्रिया हो जाए, यानी कि बिना युग्मक के ही भ्रूण का निर्माण हो जाए, तो इस क्रिया को बोलते हैं असंग जनन। क्या बोलते हैं? असंग जनन। तो इसके बारे में भी हम लोग यहाँ पर पॉइंट वाइज लिखते हैं। सबसे पहला पॉइंट लिखते हैं, असंग जनन की खोज का श्रेय वनस्पतिज्ञ विंकलर को जाता है। तो प्रसिद्ध यहाँ पर वनस्पतिज्ञ हैं विंकलर, इनको श्रेय जाता है असंग जनन की खोज का। तो फर्स्ट पॉइंट यहाँ पर यही लिखते हैं कि असंग जनन की खोज का श्रेय जो है वो वनस्पतिज्ञ विंकलर को जाता है। सेकंड पॉइंट लिखते हैं कि यह एक अलैंगिक जनन, भाई इसमें कोई लिंग तो भाग नहीं ले रहे हैं, इसमें कोई युग्मक तो भाग नहीं ले रहे हैं। तो जब युग्मक भाग नहीं ले रहे हैं तो नर और मादा युग्मक की कोई बात ही नहीं होगी, यानी कि यह जनन अलैंगिक जनन होगा। भाई लैंगिक जनन में युग्मक भाग लेते हैं नर और मादा, तो इसमें तो भाग ले नहीं रहे असंग जनन में, तो ये हमारा अलैंगिक जनन की क्रिया हो जाती है। तो यह एक अलैंगिक जनन की सामान्य विधि है जिसमें नए पौधों का निर्माण, जिसमें नए पौधों का निर्माण युग्मकों के संलयन के बिना ही, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है कि युग्मकों के संलयन के बिना ही नए पौधों का निर्माण हो जाना ही असंग जनन कहलाता है। इसके बाद अगला पॉइंट लिखते हैं कि भ्रूण या संतति का, यानी कि भ्रूण का या फिर संतति का निर्माण युग्मकों के बिना ही, युग्मकों के बिना ही होने की क्रिया क्या कहलाती है? असंग जनन कहलाती है। तो इस प्रकार से हम असंग जनन को लिखते हैं। इसके एग्जाम्पल में लिखते हैं कि कहाँ पर हमें असंग जनन देखने को मिलता है, तो गन्ना हो गया, आलू हो गया, इसमें कायिक जनन होता है। यानी कि असंग जनन हमारा दो प्रकार का होता है, एक होता है कायिक जनन और दूसरा होता है अनिषेक बीजता। तो जो गन्ना आलू है इसमें कायिक जनन वाला असंग जनन देखने को मिलता है, और जो हमारा नींबू और आम हो गया इसमें अनिषेक बीजता का असंग जनन देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से असंग जनन के जो दो प्रकार हैं इनके नाम को आपको याद कर लेना है, पहला है कायिक जनन और दूसरा है अनिषेक बीजता। तो इस प्रकार से दो महत्वपूर्ण टॉपिक हमारा असंग जनन और हमारा दूसरा कौन सा है, हमारा अनिषेक फलन, ये दोनों महत्वपूर्ण टॉपिक आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे। Thank you.